MGI ONLINE CLASSES के यूट्यूब चैनल को अभी सब्सक्राइब कीजिए तथा नए नोटिफिकेशन चाहने हेतु घंटे के बटन को दबाइए।
हेलो डियर स्टूडेंट्स, आपका एक बार फिर से MGI CLASSES के अंदर हार्दिक अभिनंदन और स्वागत करता हूं। जैसे कि मुझे प्यारे विद्यार्थियों के कमेंट्स मिले कि सर आप क्वेश्चंस वगैरह भी करवाइए, तो जो नेक्स्ट आने वाले समय के अंदर जो भी Exams वगैरह होगी उनके पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट क्वेश्चन लेकर आया हूँ। तो आज का जो सेशन है वो इंपॉर्टेंट रहने वाला है और आज का सेशन अपन लोग स्टार्ट करेंगे। डियर स्टूडेंट जुड़िए रहिए। I am not use to smoke, smoke, smoking और नन ऑफ these. जैसे कि मैं हर बार बोलता हूँ, जितना आसान क्वेश्चन अपन को दिखता है उतना आसान क्वेश्चन होता नहीं है। तो इस क्वेश्चन को करने की कोशिश करते हैं। आप भी अपने मन में इसका आंसर एक बार पहले सोच लीजिए कि आंसर क्या होगा, फिर उसके बाद में अपन चलते हैं क्या आना है इसमें। तो सबसे पहले अगर बात करें तो I am not use to, आप लोगों ने यहाँ पर देखा कि यहाँ पर यूज हो गया यूज टू का। अब यूज्ड टू जो होती है वो आपकी मॉडल एक्सिलरी वर्ब होती है। अब मॉडल एक्सिलरी वर्ब होती है, उसके बाद में अपनी बेस फॉर्म लगती है, यानी कि वर्ब की कौन सी फॉर्म लगती है, फर्स्ट फॉर्म लगती है। अब इसमें फर्स्ट फॉर्म देखी जाए तो स्मोक है। ज़्यादातर स्टूडेंट होगा वो यहाँ पर स्मोक करके आएगा, लेकिन इसका स्मोक जो आंसर होगा वो क्या, क्या हो जाएगा, गलत हो जाएगा। स्मोक आंसर इसलिए गलत होगा, यहाँ पर ध्यान से पढ़ोगे, जब भी किसी सेंटेंस के अंदर यूज टू का यूज होता है तो इस यूज टू के बाद में अपन वर्ब की कौन सी, कौन सी फॉर्म का यूज करते हैं, फर्स्ट फॉर्म का यूज करते हैं। पैसिव के वाक्य में अपन we third लगाते हैं। लेकिन याद रखोगे जब भी किसी सेंटेंस के अंदर अगर आपको यूज टू से पहले अगर बी वर्ब दिखाई दे, कौन सी वर्ब दिखाई दे, बी वर्ब। अब बी वर्ब की मैंने आपको बात की थी, जो बी वर्ब होती है वो मोस्ट इरेगुलर वर्ब होती है और इंग्लिश में सबसे इसकी अधिक फॉर्म्स होती है, वो आठ फॉर्म्स होती है। प्रेजेंट फॉर्म इसकी is M R बताई थी, पास्ट फॉर्म इसकी वॉज वर बताई थी। आप लोगों को पता होना चाहिए कि अगर यूज टू से पहले अगर बी वर्ब आ जाती है, is M R was verb में से कोई भी आ जाता है, तो फिर इसके बाद में अपन को यूज करना पड़ता है जीरंड का। अब ये जो जीरंड होता है, ये जीरंड आपका होता है क्या, किसी भी वर्ब की फर्स्ट फॉर्म में आप I N G लगा दो और उसे नाउन की तरह यूज करोगे तो वो आपका कहलाएगा जीरंड। अब यहाँ पर जो आ रहा है वो क्या आ रहा है, आपका एम आ रहा है। अब अगर बात की जाए तो यहाँ पर जो एम का यूज किया गया, इस एम के कारण यहाँ पर स्मोक नहीं आएगा, यहाँ पर यूज किया जाएगा वो किसका किया जाएगा, स्मोकिंग का किया जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। The picture was by wife. अब यहाँ पर देखो ऑप्शन में देखो, एक तो हैंग्ड आ रहा है, एक हंग आ रहा है, एक हैंगिंग आ रहा है और एक नन ऑफ these आ रहा है। तो यहाँ पर डियर स्टूडेंट्स ध्यान देना, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। एक वर्ब होती है जिसका नाम होता है हैंग। अब इस हैंग का मतलब होता है लटकाना। अब इस लटकाने की देखिए जो, अ, लटकाने का मतलब यह है कि इसके दो मीनिंग निकलेंगे, या तो किसी वस्तु को लटकाया जाएगा या किसी व्यक्ति को फांसी पर लटकाया जाएगा। तो इसकी दो फॉर्म होती है जो सेकंड और थर्ड फॉर्म के रूप में काम करती है। एक तो होती है हंग, देखिए हैंग की सेकंड फॉर्म हंग होती है, थर्ड फॉर्म भी हंग होती है, और एक फॉर्म जो होती है वो होती है हैंग्ड।
अगर बात करें तो हैंग्ड कब आएगा और हंग कब आएगा, तो सबसे पहले बात करें अगर किसी भी वस्तु को लटकाने की बात की जाती है तो हंग का यूज करते हैं, लेकिन किसी व्यक्ति को अगर फांसी के ऊपर लटकाने की बात होती है तो वहाँ पर किसका यूज किया जाता है, हैंग्ड का प्रयोग किया जाता है। अब जैसे कि इस क्वेश्चन में अपन को ये दिख रहा है कि यहाँ पर ये वाक्य है जो पैसिव का है। अब पैसिव का अगर वाक्य है तो वर्ब की कौन सी फॉर्म लगेगी, थर्ड फॉर्म लगेगी। और अगर इसमें थर्ड फॉर्म का यूज किया जाएगा तो फांसी तो लटका नहीं रहे, यानी कि पिक्चर को लटकाने की बात की जा रही है, तो लटकाने की बात की जा रही है तो यहाँ पर ऑप्शन होगा आपका कौन सा हो जाएगा, बी ऑप्शन हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। जो नेक्स्ट क्वेश्चन आपका है वो नेक्स्ट क्वेश्चन ये है, I working for four hours. अब इस सेंटेंस के अंदर फोर का यूज हुआ है और फोर के साथ में आपका किसका यूज किया गया है, टाइम का। अगर किसी भी वाक्य में सिंस और फोर के साथ में टाइम आता है तो उसका टेंस जब लिखा जाता है तो वो परफेक्ट कॉन्टिन्यूस होता है। परफेक्ट कॉन्टिन्यूस में ना एम आता है, ना विल भी आता है, ना वो जाता है। इसका मतलब यहाँ पर जो ऑप्शन होगा वो आपका ऑप्शन कौन सा हो जाएगा, सी ऑप्शन हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है वो क्वेश्चन अपना है if you blank है well you will win the match. अब यहाँ पर ध्यान देना, एक कंडीशनल सेंटेंस होता है जिसका नाम होता है इम्प्रोबेबल कंडीशन। इम्प्रोबेबल कंडीशन का मतलब ये होता है कि किसी भी, अगर देखो एक सेंटेंस के अंदर दो क्लोज होंगे, कंडीशनल सेंटेंस में जनरली दो क्लोज होते हैं, एक प्रिंसिपल क्लोज होता है और एक दूसरा रिजल्ट क्लोज होता है जो कि मेन क्लोज कहलाता है। अगर किसी भी, अगर अपन बात करें सेंटेंस के अंदर, तो सेंटेंस के अंदर जब बात की जाती है तो इम्प्रोबेबल कंडीशन में यह होता है कि अगर आपका प्रिंसिपल क्लोज जो होता है वो प्रिंसिपल क्लोज अगर आपका if till until unless as soon as, ध्यान से सुनना, if till until unless as soon as even if before after या वेन, इनसे जुड़ा हुआ दिखाई देता है तो तथा उस वाक्य का टेंस अगर आपका प्रेजेंट सिंपल रहता है, यानी कि वर्ब के फर्स्ट फॉर्म या वर्ब के फर्स्ट फॉर्म में एस या ई एस होता है, तथा दूसरे, तो दूसरे क्लोज का टेंस अपना रहता है फ्यूचर सिंपल। फ्यूचर सिंपल का मतलब क्या होता है, सेल या will plus verb की फर्स्ट फॉर्म। अब इसके ऑप्शन में दूसरे में देखना will win आ रहा है, यानी कि यहाँ पर ये टेंस कौन सा है, फ्यूचर है। तो फर्स्ट का जब लिखा जाएगा तो कौन सा लिखा जाएगा, प्रेजेंट सिंपल लिखा जाएगा, यानी कि we one या we one में एस या ई एस। अब यू है वो प्लूरल है आपका, इसलिए यहाँ का ऑप्शन जो होगा वो कौन सा हो जाएगा, सी ऑप्शन हो जाएगा, प्ले हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन जो फिफ्थ नंबर का क्वेश्चन है वो है ही अब्रोड लास्ट ईयर। अब अब्रोड लास्ट ईयर, अब यहाँ पर सॉरी लास्ट वीक है, लास्ट वर्ड का यूज किया गया। लास्ट जब आता है तो ये टेंस होता है अपना कौन सा, पास्ट सिंपल, यानी कि वी कौन सी लगेगी, सेकंड लगेगी, तो वर्ब की कौन सी फॉर्म, सेकंड फॉर्म, तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, वेंट आपका आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, the president entered The parliament house at ten. अभी यहाँ पर जब ये क्वेश्चन है तो ये प्रीपोजिशन का क्वेश्चन है और प्रीपोजिशन के क्वेश्चन में इंपॉर्टेंट है। यहाँ पर बेटा एक वर्ब दी गई है जिसका नाम है एंटर। जनरली अपन क्या करते हैं कि जो एंटर वर्ब होती है उस एंटर वर्ब के बाद में किसी भी प्रीपोजिशन का यूज नहीं होता है। जब किसी स्थान विशेष पर प्रवेश किया जाएगा तो एंटर के बाद में किसी भी प्रीपोजिशन का प्रयोग नहीं किया जाएगा। लेकिन अगर किसी प्रोफेशन के अंदर एंटर करने की बात की जाती है तो वहाँ पर फिर इनटू का यूज किया जाता है। तो इस सेंटेंस के अंदर कहाँ पर एंटर कर रहा है वो, पार्लियामेंट हाउस यानी कि कोई पैलेस है और कोई स्थान की बात की जाएगी तो यहाँ पर कोई भी प्रीपोजिशन का प्रयोग नहीं होगा। इसका मतलब होगा नो प्रीपोजिशन। इसका मतलब कौन सा हो जाएगा, डी हो जाएगा आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है ही is good English. अब ज़्यादातर स्टूडेंट इसमें क्या करेंगे, इन करके आएँगे, लेकिन जो इन है वो आपका ऑप्शन क्या होगा, गलत होगा। अगर किसी भी व्यक्ति को किसी भी सब्जेक्ट के अंदर अच्छा या बुरा बताया जाता है तो वहां पर प्रीपोजिशन अपन यूज करते हैं एट का। इसका मतलब यहाँ पर वो अच्छा किसमें है, इंग्लिश में अच्छा है, इसका मतलब यहाँ इन नहीं आएगा, यहाँ पर यूज किसका किया जाएगा, एट का यूज किया जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। जो क्वेश्चन है इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, एट नंबर जो क्वेश्चन है, the answer are to be written ink. अब इंपॉर्टेंट क्वेश्चन देखना डियर स्टूडेंट्स, यहाँ पर जब क्वेश्चन को लिखा गया है the answer are to be written ink, ink का मतलब यहाँ पेन से है। अब किसी भी अगर अपन लिखने की बात करते हैं, पेन से हो, पेंसिल से हो या इंक, इंक का मतलब पेन या पेंसिल होगा यहाँ पर, तो वहां पर इंपॉर्टेंट है ये क्वेश्चन। सबसे ज़्यादा जो स्टूडेंट होगा वो यहाँ पर या तो विथ देखेगा या फिर बाई देखेगा, लेकिन ना विथ आएगा ना बाई आएगा, यहाँ पर प्रीपोजिशन कौन सा आएगा, इन आएगा। पेन या पेंसिल की सहायता से लिखने को बताने के लिए प्रीपोजिशन अपन लगाते हैं इन। लेकिन याद रखना अगर पेन या पेंसिल से पहले आर्टिकल आ जाता तो फिर उससे पहले उस आर्टिकल से पहले अपन यूज करते हैं विथ का, उस आर्टिकल से पहले किसका यूज, विथ का। जैसे यही क्वेश्चन होता है the answer are to be written a pen, तो फिर वहां पर आता क्या आता, विथ ए पेन आता। तो आपका ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, ये क्वेश्चन जो भी इंपॉर्टेंट होंगे वो मैं आपको करवाने की कोशिश करूंगा। मेरी यही आशा और उम्मीद रहेगी कि आपको ये समझ में आएगा सेशन। आगे नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन जो है I agreed his proposal. अब यहाँ पर डियर स्टूडेंट्स यहाँ पर ध्यान देना, एक वर्ड होता है एग्री, एग्री का मतलब होता है सहमत होना। अब एग्री के बाद में एक तो प्रीपोजिशन विथ लगता है और एग्री के बाद में एक टू लगता है। विथ जब लगता है जब बात की जाती है समवन की, यानी कि किसी भी व्यक्ति विशेष की बात की जाती है तो वहां पर विथ का यूज होता है। लेकिन यदि किसी भी नॉन लिविंग से एग्री करने की बात होती है तो वहां पर किसका यूज किया जाता है, टू का प्रयोग किया जाता है। इसका मतलब जब यहाँ पर आंसर होगा प्रपोजल है। अब ये जो प्रपोजल है, प्रपोजल कोई नॉन लिविंग है, अब नॉन लिविंग है तो यहाँ पर विथ तो आएगा नहीं, यहाँ पर किसका यूज हो जाएगा, टू का यूज हो जाएगा। तो नाइन नंबर में क्या आ जाएगा, टू आ जाएगा। He went to the cinema Saturday evening. अब सभी को डियर स्टूडेंट्स को पता है कि जो भी अपने क्या नेम्स होते हैं किसके, दिनों के नाम होते हैं, डेज नेम होते हैं, उन दिनों के नाम से पहले अपन प्रीपोजिशन कौन सा लगाते हैं, ऑन का यूज करते हैं। तो यहाँ पर अपन यूज इसमें किसका कर देंगे, ऑन का यूज कर देंगे। यहाँ पर आपको समझ में आया होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, he can't play all his friends, जैसे कि वो खेल नहीं सकता किसके साथ में, अपने मित्रों के साथ में। जैसे कि डियर स्टूडेंट्स आप लोगों को पता है साथ का मतलब होगा विथ, तो इसका ऑप्शन जो होगा वो कौन सा हो जाएगा, डी आंसर इसका हो जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन जो ट्वेल्व नंबर क्वेश्चन है, they often go to pictures, picture का मतलब वही सिनेमा से लिया गया है, नेगेटिव इसका बनाना है, they often go not to the pictures गलत हो गया, they often do not go to the pictures, they do not often go to the pictures. अब देखिए बी और यहाँ पर ध्यान से पढ़ना, बी और सी ऑप्शन में they often do not go और एक आ रहा है they do not often go, इसका ऑप्शन जो होगा वो ऑप्शन अपना कौन सा सही होगा, सी ऑप्शन सही होगा। क्यों सही होगा, क्योंकि डियर स्टूडेंट्स देखिए ऑलवेज होता है, ऑफन होता है, रेयरली होते हैं, ये जो भी ऑलवेज होता है ये आपके एडवर्ब फ्रीक्वेंस जो होते हैं वो मेन वर्ब से पहले इनका यूज किया जाता है। अब मेन वर्ब से पहले जब यूज किया जाएगा तो इसका मतलब यहाँ पर गो से पहले इसका यूज होगा, इसका मतलब इसका आंसर जो होगा वो कौन सा होगा, डी होगा। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन में से एक है ये क्वेश्चन भी। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं और नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में दिया गया है Pawan did me some favour. अब यहाँ पर डिड है, ये एक्शन करने को बताता है और वर्ब की सेकंड फॉर्म है। अब यहाँ पर डियर स्टूडेंट्स आपको पता रखना है कि नेगेटिव सेंटेंस बनाना है। नेगेटिव सेंटेंस में पहला देखते हैं, Pawan did not me some favour, ये ऑप्शन गलत हो गया। ऑप्शन गलत इसलिए हो गया क्योंकि इसमें मेन वर्ब का यूज नहीं हुआ। दूसरा भी ऑप्शन गलत होगा, पवन did not मी, इसमें भी देखिए वर्ब का यूज, मेन वर्ब का प्रयोग नहीं हुआ। Pawan did not do me any favour. अब यहाँ पर देखना है एक बार, डिड का यूज हुआ, नोट का यूज हुआ, डू, यानी कि मेन वर्ब की कौन सी, डिड के बाद वर्ब की कौन सी फॉर्म लगती है, फर्स्ट फॉर्म, यानी कि इसका जो आंसर होगा वो आंसर आपका कौन सा हो जाएगा, सी आंसर हो जाएगा। एक बार डियर स्टूडेंट्स इसका एक बार डी आंसर भी देखने की कोशिश करना, और इसका जो डी आंसर है वो है Pawan did not do me some favour. अब ये क्यों गलत हुआ डियर स्टूडेंट, ये देखता है कि यहाँ पर जब स्टूडेंट को ये सिखाया गया कि यहाँ पर ध्यान से पढ़ना, यहाँ पर यूज जब किया गया था वो यूज किया गया था एनी का, यूज किया गया था किसका, एनी का। अब वहां पर उस ऑप्शन में सम का यूज है। वाक्य सेंटेंस देखना कैसा है, नेगेटिव है, नेगेटिव में सम का यूज नहीं करते, किसका यूज करते हैं, एनी का। इसका मतलब इसका जो आंसर होगा वो कौन सा होगा, सी होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन फोर्टीन नंबर क्वेश्चन देखते हैं। एक टेक क्वेश्चन का क्वेश्चन लिया है, she use to live here.
अब यूज्ड का प्रयोग दो प्रकार से करते हैं। यूज्ड का प्रयोग एक तो अपन लोग करते हैं, ध्यान देना एक बार, as a main verb we second form के रूप में, और एक यूज्ड टू का प्रयोग करते हैं अपन मॉडल एक्सिलरी वर्ब के रूप में। टैग क्वेश्चन का जब निर्माण किया जाता है तो हेल्पिंग वर्ब प्लस सब्जेक्ट से किया जाता है। इसका मतलब यहाँ पर देखिए मेन वर्ब तो लिव आ रहा है और यूज टू इसकी हेल्पिंग वर्ब है, इसका मतलब ये मॉडल एक्सिलरी वर्ब की तरह काम कर रही है। इसका मतलब यहाँ पर टैग क्वेश्चन की जब हेल्पिंग वर्ब के रूप में काम में ली जाएगी तो इसी वर्ब का यूज किया जाएगा। इसका मतलब इसका देखिए सेंटेंस पॉजिटिव है, टैग क्वेश्चन नेगेटिव बनेगा, और अगर नेगेटिव बनेगा तो यूजेंट सी हो जाएगा। इसका मतलब इसका आंसर कौन सा हो जाएगा, सी आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन भी देख लीजिए, यहाँ पर नेक्स्ट क्वेश्चन जो है वो क्वेश्चन लिखा गया है I ought to ring him up. अब वो का वही क्वेश्चन है, ऑट टू का यूज किया गया है, तो यहाँ पर वही नेगेटिव बनेगा, तो नेगेटिव में इसका क्या हो जाएगा, ऑटंट आई हो जाएगा। तो इसका मतलब आपका जो ऑप्शन होगा वो कौन सा हो जाएगा, बी आंसर इसका सही हो जाएगा। सिक्सटीन नंबर क्वेश्चन देखते हैं। सिक्सटीन नंबर क्वेश्चन में शट the door, passive का क्वेश्चन है, it may be written as, यानी कि इसको इस प्रकार से भी क्या लिख सकते हैं, कौन से में लिख सकते हैं देखना एक बार। अगर बात की जाए यहाँ पर it may be written as, देखिए let the door shut, let, देखिए अगर ये विवा कोई भी सेंटेंस अगर वर्ब की फर्स्ट फॉर्म से शुरू होता है तो पैसिव का वाक्य जनरली अपन लेट से शुरू करते हैं। लेट के बाद में अपन ऑब्जेक्ट फर्स्ट लगाते हैं, बी लगाकर वर्ब की थर्ड फॉर्म लगा देते हैं। तो वाक्य को शुरू किससे करते हैं, लेट से। लेट के बाद में ऑब्जेक्ट कौन सा लगाते हैं, फर्स्ट। फर्स्ट के बाद में बी, और बी के बाद में वर्ब की कौन सी फॉर्म लगा देते हैं, थर्ड फॉर्म। अब इनके आंसर देखना एक बार, लेट द डोर शट गलत हो गया, बी का यूज नहीं हुआ। Let the door should shut गलत हो गया। Let the door is shut is नहीं आएगा। Let the door be shut, इसका मतलब इसका आंसर कौन सा हो जाएगा, डी आंसर इसका सही हो जाएगा। सेवनटीन नंबर क्वेश्चन देखते हैं। My brother has sent me a cricket bat in passive voice it is, passive में क्या बनेगा, पहला ऑप्शन देखो, जैसे कि आपको बताया कि देखिए ऑप्शन से ही क्वेश्चन हो जाएगा। पहले ऑप्शन में तो ए ऑप्शन में तो वो से शुरू कर दिया, जो कि आपका क्या हो जाएगा, रॉन्ग हो जाएगा, क्योंकि वाक्य ही सिंपल है तो इंट्रोगेटिव तो बन ही नहीं सकता, इसका मतलब ए ऑप्शन कट गया। दूसरा ऑप्शन भी आपका कट गया। सी ऑप्शन देखो, a cricket bat has been sent for me by my brother, सही हो सकता है। डी ऑप्शन देखना एक बार, I was sent, तो यहाँ पर ध्यान देना dear students has plus verb की थर्ड फॉर्म है, इसका मतलब हैज बीन have been में होगा। इसके ऑप्शन में देखो हैज बीन आ रहा है, ये ऑब्जेक्ट सेकंड से ये पैसिव का क्वेश्चन बना रहा है, तो यहाँ पर पहले एक क्रिकेट लिखा, एक क्रिकेट बैट लिखा, फिर हैज बीन लिखा, फिर सेंड लिखा, फॉर मी लिखा, बाय माय ब्रदर। इसका मतलब इसका आंसर जो होगा वो कौन सा हो जाएगा, सी आंसर इसका सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। एक क्वेश्चन आपका लिया गया है जो कि नेक्स्ट क्वेश्चन है वो नरेशन से रिलेट करता है। नरेशन का क्वेश्चन भी देखते हैं। Let's go to the river. अब डियर स्टूडेंट्स यहाँ पर ध्यान देना एक बार, पहला ऑप्शन देखना, ही प्रपोज्ड मी that.
ठीक है, लेटस, तो ये तो let us go to the river गलत सेंटेंस होगा। He proposed me that they should go to the river सही हो सकता है। सी ऑप्शन देखना, he propose to me that we should go to the river, ये भी सही हो सकता है। He ordered me to go to the river, यह आंसर आपका क्या हो जाएगा, रॉन्ग हो जाएगा। डी आंसर रॉन्ग हो गया, ए आंसर रॉन्ग हो गया। आप समझने की कोशिश करना, देखिए जब भी कोई भी सेंटेंस अगर लेटस से शुरू होता है तो वहां पर सेड या सेड टू के स्थान पर अपन या तो वहां पर सजेस्टेड टू कर देते हैं या प्रपोज्ड कर देते हैं। टू लगा भी सकते हैं, कई बार नहीं भी लगा सकते, ऑप्शन में लगे हुए हैं तो दोनों में ही लगे हुए हैं, तो देखते हैं। इसके बाद में अपन क्या करते हैं, इन्वर्टेड कोमा को हटाकर उसके स्थान पर दैट लगाते हैं और दैट के बाद में एक कंडीशन में अपन लेट को वाक्य से हटाते हैं और लेट के बाद में दिया गया जो भी ऑब्जेक्टिव केस होता है उसको अपन सब्जेक्टिव केस में चेंज कर देते हैं और सब्जेक्टिव केस में चेंज करने के बाद में उसका इनडायरेक्ट केस लिखते हैं। अब इसमें देखिए आपका रिपोर्टिंग वर्ब का ऑब्जेक्ट मी को माना है, अब मी को माना है तो यहाँ पर अस का तो वी हो गया और we change होता है दे में, तो इसका आंसर आपका दे वाला भी हो सकता है। लेकिन एक क्वेश्चन में एक नियम अपने जो सेंटेंस के अंदर एक रूल काम करता है, वो रूल काम ये करता है कि अगर अंदर आपका, अ, वी हो जाए, अस हो जाए, अवर हो जाए या अवर्स हो जाए, और अगर रिपोर्टिंग वर्ब में आपका आई या मी हो तो फिर उसको चेंज नहीं करते, उसको ऐसे कैसे लिखते हैं। तो फिर इसका जब आंसर माना जाएगा तो वो जो वी होगा वो आंसर होगा, यानी कि इसका जो आंसर होगा वो कौन सा होगा, सी आंसर इसका होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन जो है वो है गुड मॉर्निंग ही सेड। अब जब भी good morning, good evening, good afternoon ये शब्द यूज होते हैं तो सेड या सेड टू के स्थान पर या तो विश्ड का यूज होता है या बेड का यूज होता है। तो पहला ऑप्शन तो अपना कट गया, सही, दूसरा ऑप्शन भी कट गया। अब तीसरा ऑप्शन देखते हैं, he wished me good morning. अब यहाँ पर एज ए कंजक्शन का यूज किसी का करते नहीं है, इसका मतलब इसका भी आंसर कौन सा हो जाएगा, सी आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है रमन आस्क्ड लोकेश इफ. अब डियर स्टूडेंट ध्यान से पढ़ने की कोशिश करना, क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है। पहला इसका ऑप्शन देखना ही लिव there, दूसरा ही did live there, ठीक है, that he lived there. Dear students आप ऑप्शन को काटना सीखिए। देखिए यहाँ पर जब इसका, अ, क्लोज है पहले वाला वो पास्ट में लिखा है तो दूसरा भी जनरल बात है कि पास्ट में जाएगा, इसका मतलब ए ऑप्शन इसका कट रहा है। दूसरे ऑप्शन में देखते हैं कि ही के बाद में डिड का यूज है। सिंपल सेंटेंस में कभी भी सब्जेक्ट के बाद में डिड का यूज नहीं किया जाता है, तो ये बी ऑप्शन भी कट रहा है। सी ऑप्शन देखते हैं that he lived. अब if as a conjunction के रूप में काम कर रहा है तो फिर वहां पर that conjunction के रूप में काम नहीं करेगा, इसका मतलब एक ही आंसर बचेगा और इसका आंसर कौन सा बचेगा, ही लिव्ड there. तो बनेगा Raman asked Lokesh if he lived there. तो ये क्वेश्चन इसका आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, ओपन।
Open rebuke is better secret love. अब यहाँ पर ध्यान देना एक बार, यूज जो किया गया है वो बेटर का यूज किया गया है। अब बेटर जो होती है वो कंपेरेटिव डिग्री होती है गुड की, इसका मतलब कंपेरेटिव डिग्री में जब यूज किया जाता है तो वहाँ पर देन का यूज किया जाता है, तो यहाँ पर किसका यूज हो जाएगा, देन का। इसका मतलब यहाँ पर इसका आंसर हो जाएगा अपना कौन सा, बी आंसर। लेकिन डियर स्टूडेंट्स कुछ एडजेक्टिव कंपेरेटिव डिग्री के ऐसे होते हैं जैसे junior, senior, prior, inferior, interior, superior, इन सब के बाद में देन का यूज ना करके अपन टू का यूज करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। The woman husband was killed last week has gone mad. अब देखिए यहाँ पर एक तो वूम है, वूज है, विच है, दैट है। सबसे पहले तो बात करते हैं अपन यहाँ पर किसकी बात हो रही है। तो यहाँ पर जब बात की जा रही है तो बात की जा रही है, देखना एक बार, बात की जा रही है यहाँ पर वुमन की। अब वुमन है, वुमन है वो लिविंग है। अब लिविंग के लिए न तो विच का यूज करते हैं, ठीक है, अपन दैट का यूज भी कर सकते हैं, वूज का, वूम का। अब डियर स्टूडेंट समझना इसमें रिलेटिव प्रोनाउन भरवा रहा है और एज लिविंग के लिए जो लिविंग होते हैं उनके लिए अपन वू का यूज करते हैं। वू का जो ऑब्जेक्टिव होता है वो वूम होता है और पजेस होता है वो होता है वूज होता है। अब इसमें आएगा क्या, देखो एक बार ध्यान देना, एक बार अगर बात की जाए तो यहाँ पर जब है तो यहाँ पर रिलेटिव प्रोनाउन का यूज होगा। यहाँ पर आगे चलकर देखो हस्बैंड, हस्बैंड कॉमन नाउन की तरह काम करता है और कॉमन नाउन से पहले पजेस लगता है और पजेस यहाँ पर ये ऑब्जेक्टिव केस है और ये आपका पजेस केस है, तो इसका मतलब यहाँ पर क्या आएगा, वूज आएगा। तो इसका ऑप्शन कौन सा हो जाएगा, बी, यानी कि बोला जाएगा द वुमन वूज हस्बैंड, यानी कि जिसका पति वाज किल्ड लास्ट वीक, यानी कि मारा गया अंतिम सप्ताह, हैज गॉन मैड, वो क्या हो गई, पागल हो गई। तो डियर स्टूडेंट्स आज का जो सेशन था वो आपको समझ में आया होगा। अगर आपको समझ में आया तो आप लोगों के लिए ऐसे ही मैं नए और सेशंस लेकर आता रहूँगा। आप लोग इन वीडियोज़ को ज़्यादा से ज़्यादा ग्रुप्स में इनमें शेयर कीजिए। हमारे यूट्यूब चैनल जो MGI ONLINE CLASSES के नाम से बना हुआ उसको ज़्यादा से ज़्यादा संख्या में आप सब्सक्राइब कीजिए और करवाइए। धन्यवाद। नए सेशन में फिर से मिलते हैं। जय हिंद, जय भारत, जय जय MGI।